हेलो एबरिवन कैसे हो आप सब जैसा कि आप सब कोई को पता है कि मैं रच्छावंदर में अपने माई के जा रही हूँ मैं अपने घर से निकल के भिलाई स्टेशन के लिए जा रही हूं और यहां मैं दुर्गी स्टेशन यहां पर वेट कर रही हूं मैं अपने ट्रेन का जो दुर्ग से हटिया के लिए जाएगी और मैं यहां पर पैट गई हूं अपने ट्रेन में यहां मेरा बेटा बदमासी कर रहा है बार बार उपर नीचे उचल कूद लटा कर आइधर उदर उदर उसको देख करके मेरी बेटी भी इसी तरह करने लगती है अनुका अच्छा लग रहा है यहां पर अब जैसे ही रांची स्टेसन पहुंचूंगी मैं फिर अब रांची से खोडर्मा के लिए और तो बैढ़ गए नहीं रांची से खाटिया स्टेसन से खाद गाडां के लिए बारिज भी बहुत तेज भी हो रही थी और हम लोगो ठंड भी लग रही थी तो उस ठंड को दूर करने के लिए हम लोग यहां एक ढबा में बैट गए बैट के चाई भी पिए कुलड़ वाली और जैसे ही चाई पिके होती हूं उसके बाद थोड़ी देर बाद हमारी टेक्सी आ जाती है फिर हम लोग उसमें बैट करके फिर अपने मैके के लिए मैं निकल जाती हूं और फ्रेंड्स वहां का व्यू इतना सुन्दर था इतना सुन्दर कि पूछों पहाड़ बारिश उपर से हर्याली चारो तरह बहुत अच्छा लग रहा था डीवी से टैम देखकर के मेरे बच्चे लोग बहुत खुश हो रहे थे और मैं अब अपने घर बस पहुंचने वाली हूं यह मैं पहुंच चुकी हूं सभी लोग बहुत खुश थे थैंक यू